बहुत सारे बिगिनर फोटोग्राफर जब सेकंड हैंड कैमरा परचेज करते हैं तो उनके माइंड में बहुत तरह के सवाल आ रहे होते हैं कि क्या हमें ये कैमरा लेना चाहिए, क्या ये कैमरा लॉन्ग टर्म चलेगा, ये कैमरा महंगा है, ये सस्ता है, मतलब ओवरऑल बहुत तरह के सवाल आते हैं। और आज की वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसी बातें बताने वाला हूँ, अगर आप सेकंड हैंड कैमरा खरीदते हैं तो गाइज आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है और आप आसानी से डिसीजन ले पाएंगे कि आपको वो कैमरा लेना है या फिर नहीं लेना। तो इस वीडियो का कोई भी पॉइंट मिस मत करना, क्योंकि ये वीडियो आपके बहुत ज़्यादा काम आने वाली है अगर आप एक कैमरा खरीदना चाह रहे हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। तो सबसे पहली चीज़ गाइज मैं आपको प्रैक्टिकली अपने कमेंट बॉक्स से पढ़ के बताना चाहूंगा, और मैं आप सभी के कमेंट्स पढ़ता हूँ गाइज, ऐसा नहीं है मैं कमेंट नहीं पढ़ता, मैं सबके कमेंट पढ़ता हूँ और जिसका कमेंट मेरे को बहुत बेहतरीन लगता है, वैल्यूएबल लगता है, मैं उसका रिप्लाई जरूर करता हूँ। तो कमेंट आया हुआ है कि हम सर सेकेंड हैंड कैमरा लेने जा रहे हैं कैनन का सेवेंटी डी, क्या हमें लेना चाहिए दिल्ली की मार्केट से या फिर एक्स वाई जेड कोई भी मार्केट से। तो गाइज देखो, सबसे पहली चीज़ यहीं पे मैं आपको क्लियर करता हूँ, कोई भी कैमरा ऐसा है अगर वो तीन चार पाँच साल पुराना मॉडल है, सेवेंटी डी को बंद हुए बहुत टाइम हो चुका है और मैंने सेवेंटी डी I think आज से चार से पाँच साल पहले यूज़ किया था। अगर गाइज आपको कोई ऐसा कैमरा दिखता है जो चार से पाँच साल पुराना मॉडल है, बिल्कुल नहीं लेना गाइज, क्योंकि ऐसे कैमरा को लेने का आपको कोई भी फायदा नहीं, चाहे आपको वो दस हज़ार का मिल रहा हो, पंद्रह का हो, पच्चीस का हो, तीस का हो। क्योंकि गाइज एक तो वो कैमरा फ्यूचर प्रूफ नहीं है। वो जो कैमरा है गाइज जो आप खरीदने जा रहे हैं पाँच छः साल पुराना, वो आपको तब वहां चला के दिखा देंगे दस पंद्रह दिन, बीस दिन, पच्चीस दिन वो कैमरा सही से रन करेगा, आपको प्रॉपरली वो रन करके दिखा देंगे। लेकिन गाइज छह महीने बाद क्या, अगर उसमें कोई भी प्रॉब्लम आ गई तो आपका पंद्रह बीस हजार जितने का भी आपने कैमरा लिया उससे ज्यादा का तो गाइज आपका खर्चा ही आ जाएगा। क्योंकि गाइज ऐसे कैमरास एक तो पांच छह साल ऑलरेडी पहले चले हुए हैं, उसके बाद गाइज अगर उसमें कोई प्रॉब्लम आ भी गई तो गाइज उसके पार्ट्स मिलने बड़े मुश्किल होते हैं। तो बड़ी मुश्किल से आप पार्ट्स मैनेज कर भी लेंगे तो भी गाइज वो एक्सपेंस जो है लगता ही रहेगा, क्योंकि जो सेकंड हैंड चीज होती है इतनी पुरानी वो गाइस ज्यादा लंबे टाइम तक नहीं चल सकती। कैमरास की भी गाइस लाइफ होती है। चलो मान लेते गाइस आपने सेकंड हैंड कैमरा परचेज भी कर लिया जो पाँच छह साल पुराना मॉडल है या फिर चार साल पुराना मॉडल है, आपने परचेज कर लिया और आपको थोड़ा सा सस्ता मिल रहा था। लेकिन गाइस एक आपको मैं सच्चाई बताता हूँ, आज के टाइम में जो एंट्री लेवल कैमरा ना, जिसमें भी आपको अच्छे फोकस पॉइंट्स, अच्छी quality, latest processor, latest everything guys आपको बेटर मिलेगी उस चार पांच साल पुराने कैमरा से। क्योंकि गाइज जो आज की टेक्नोलॉजी है ना वो इतनी ज़्यादा एडवांस हो चुकी है कि वो इमेज क्वालिटी या फिर ओवरऑल प्रोसेसिंग में काफ़ी फास्ट होगी उस पाँच साल पुराने कैमरा से। जब भी गाइज आप कोई भी कैमरा ले तो आप ज़्यादा पुराना ना ले, क्योंकि दो साल तीन साल इतना पुराना ठीक रहता है, क्योंकि इससे पुराना मॉडल ज़्यादा आउटडेटेड हो जाता है। और गाइज अगर आप कैमरा ले रहे हैं तो है नहीं आप एक या दो महीने चलाएंगे, आप कम से कम एक साल तो चलाएंगे, दो साल तीन साल तो चलाएंगे, जब तक आप नया कैमरा नहीं ले लेते। तो गाइज इतने लंबे टाइम के लिए अगर आप इतना पुराना कैमरा लेंगे तो गाइज वो वैल्यू फॉर मनी नहीं रहेगा। और दूसरी बात यह है गाइज, मान लीजिए आपने कोई भी पुरानी सीरीज का कैमरा ले लिया, कोई भी चार साल पुराना पांच साल पुराना आपने ले भी लिया गाइज, उसका जो माउंट है, उसके जो लेंसेज है वो भी तो आपको पुराने ही लेने पड़ेंगे जो उसके साथ कॉम्पेटेबल होंगे। तो गाइस जितने भी पुराने लेंसेज होते हैं उनकी क्वालिटी भी वैसी होगी, आज के हिसाब से वो बिल्कुल कामयाब नहीं होगी। मतलब गाइज अगर मैं बात करूं दो से तीन साल पुराने कैमरास की, जैसे कि कैनन के हो गए, उसके अंदर अभी भी ई एफ माउंट आते हैं। लेकिन गाइज ई एफ माउंट में भी कई तरह के लेंसेज होते हैं, साइलेंट मोटर वाले भी होते हैं, नॉर्मल मोटर वाले भी होते हैं। आसान भाषा में समझाऊं तो कैनन के पुराने लेंसेज जो है जब वो फोकस करते हैं तो गाइज उनमें बहुत आवाज आती है, बहुत एनोइंग होते हैं। लेकिन अब जो लेंसेज आते हैं वो बहुत ही साइलेंट होते हैं। तो गाइज इन लेंसेज का भी फर्क होता है जो एक बिगिनर को नहीं पता होता, क्योंकि उनके लिए नई चीज होती है, उन्हें नहीं पता होता कि हमें जो है इन चीजों का भी सामना करना पड़ेगा जब हम बहुत पुराना कैमरा लेंगे। तो गाइज जो भी आप कैमरा ले रहे हैं उसकी लेंसेज वेरायटी जरूर देख लें कि जो भी मैं कैमरा पुराना ले रहा हूँ इसके साथ के लेंसेज जो है मार्केट में कौन से अवेलेबल है, इसके स्पेयर पार्ट्स आते हैं नहीं आते, और कितने के आते हैं, क्या क्या रिपेयरिंग कॉस्ट है, मतलब ओवरऑल गाइज उसकी आफ्टर सेल सर्विस अभी भी मार्केट में अवेलेबल है या फिर नहीं है। ये चीज गाइज बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर आपने कोई ऐसा कैमरा ले लिया जिसके ना तो पार्ट्स आते हैं, जिसके ना ही लेंसेज अच्छे हैं, जिसके लेंसेज धीरे धीरे खत्म होते जा रहे हैं, बहुत ज्यादा डिसकंटिन्यूड हो चुके हैं, तो गाइज उस कैमरा में आप बिल्कुल इन्वेस्ट ना करें, आपका पैसा वेस्ट हो सकता है। थर्ड थिंग गाइज आपने ये ध्यान रखना है, जो भी कैमरा आप परचेज कर रहे हैं सेकंड हैंड गाइज उसका आपने शटर काउंट हमेशा देखना है कि उसके शटर काउंट कितने हैं। ऐसी बहुत सारी वेबसाइट है, बहुत सारी जगह जहां से आप शटर काउंट जो है चेक कर सकते हैं। आपने जस्ट गूगल पे लिखना है कि how to check shutter count of this camera, वहां पे आपको मल्टीपल साइट्स दिखेगी, वहां पे गाइस पूरा प्रोसेस है, वहां से आप समझ सकते हैं, क्योंकि इस वीडियो में बताऊंगा बहुत लंबा प्रोसेस हो जाएगा, लेकिन आप गूगल से या फिर यूट्यूब से इस चीज को समझ सकते हैं। बहुत सारे लोगों ने इस चीज पे वीडियो डाली हुई है। तो गाइज आपने उस कैमरा का शटर काउंट जरूर देखना है। अगर आपको शटर काउंट पता होगा तो आपको आइडिया हो जाएगा कि ये कैमरा कितना चला हुआ है, क्योंकि कुछ कैमराज ऐसे होते हैं जो बाहर से बहुत नए दिखते हैं, ऐसे लगता है कि वो कभी यूज किए ना हो, लेकिन गाइज अगर आप उसके शटर काउंट देखते हैं तो गाइज बहुत ज्यादा वो चला होता है। तो अंदर का मैकेनिज्म मेन है, बाहर की बॉडी इतना इंपॉर्टेंट रोल प्ले नहीं करती। क्या पता उस पर्सन ने लैमिनेशन करवा के रखा हो और जब भी बेचने लगा हो तो लैमिनेशन उतार के बिल्कुल नया आपके सामने रख दिया हो। तो इस तरह से गाइज बहुत सारी चीजें होती हैं। शटर काउंट आप जरूर चेक कर ले, अगर वो चेक नहीं करेंगे तो गाइज हो सकता है आप बहुत चला हुआ कैमरा ले लें और गाइज आपको पैसे भी ज्यादा पे करने पड़े। अब नेक्स्ट चीज का जो गाइज आपने ध्यान रखना है वो है रीसेल वैल्यू। जो भी कैमरा आप खरीद रहे हैं उसकी मार्केट वैल्यू अभी भी अच्छी होनी चाहिए ताकि आप उसको दोबारा रीसेल भी कर सकें। मान लीजिए आज के टाइम में मैं फाइव डी मार्क फोर की बात करूं, एग्जाम्पल के साथ बात करता हूं, आज के टाइम में अगर आप कैनन का फाइव डी मार्क फोर खरीदते हैं और उसको आप दोबारा बेचते हैं वो आराम से बिकेगा। इतना पॉपुलर मॉडल है कि अभी भी उसकी डिमांड है फाइव डी मार्क फोर की। देखो कुछ कुछ कैमराज ऐसे होते हैं जो तीन चार साल पुराने लेकिन अभी भी उनकी मार्केट में डिमांड है, लेकिन गाइस सभी कैमराज ऐसे नहीं होते। तो आपने उस कैमरा को चूज करना जिसकी मार्केट डिमांड अभी भी हो, अभी भी बढ़िया परफॉर्म कर रहे हो, और अगर आप उसको रीसेल करने जाए जब भी आप नया कैमरा लेने वाले हैं तो अच्छे पैसे मिल जाए, अच्छे ना भी सही लेकिन डिमांड में हो वो कैमरा, ताकि आपको कस्टमर बहुत सारे मिल जाए। अगर आपने ऐसा कैमरा परचेज कर लिया जिसको कोई खरीदने वाला ही नहीं है इतनी जल्दी, जैसे कि फूजी फिल्म के कैमरास हो गए, इनकी मार्केट इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं है, स्पेशली सेकंड हैंड कैमरा की, तो गाइज वहां आपको प्रॉब्लम हो सकती है। और लास्ट चीज़ जो आपने कोई भी सेकंड हैंड कैमरा परचेज करते वक्त ध्यान रखनी है वो ये है गाइज, कंप्लीट टेस्टिंग। ये गाइज कंप्लीट जो मैं आपको कह रहा हूँ ना, ये कंप्लीट सच में कंप्लीट होना चाहिए। बहुत सारे लोग गलतियां करते हैं, पाँच मिनट टेस्ट के, दस मिनट टेस्ट के, चलो ठीक है बढ़िया है ले लो। लेकिन गाइस जब भी आप सेकंड हैंड कैमरा ले रहे हैं तो उसको कम से कम पंद्रह मिनट चला के देखें, एटलीस्ट उसमें दस से पंद्रह मिनट की कॉन्टिन्यूसली वीडियो चला के देखें, कहीं वो ओवर हीट तो नहीं हो रहा, उसका फर्मवेयर चेक करें, उसके फोकस पॉइंट चेक करें, उसका एसडी कार्ड, उसके माइक्रोफोन पोर्ट, सारी चीज़ें जो है चेक करें कि कैसे परफॉर्म कर रही है, लेंसेज चेंज करके देखें और अलग अलग लेंसेज उनके पास होते हैं वहाँ टेस्ट करके देखें कि सभी लेंसेज के साथ वो ईजिली परफॉर्म कर रहा है ना, टच ऑपरेशन देखें अगर उसमें टच स्क्रीन है, बटन कंट्रोल्स, हर चीज चेक करेगा। क्योंकि गाइस मोस्टली लोग क्या करते हैं, सिर्फ फोटो शूट करके देखी, थोड़ा बहुत टेस्ट करके देखा, हाँ बढ़िया चलो ठीक है ले लेते हैं। लेकिन गाइस आपने ऐसा नहीं करना, आपने प्रॉपरली अपनी तसल्ली करके अपने अकॉर्डिंग जो है टेस्ट करना है उसको, और जिस पर्पस के लिए ले रहे हैं वो तो सबसे पहले टेस्ट करें, उसके बाद गाइज आपने उस कैमरा को परचेस करना है। और गाइज इस वीडियो में जो मेरा पर्सपेक्टिव है वो ये है कि आप कोई कैमरा जो है सेकंड हैंड जो है कैमरा शॉप से ले रहे हैं, लेकिन गाइज अगर आपकी कोई भी नॉन में है जिनके पास पाँच साल पुराना कैमरा और आपने देखा कि वो पाँच साल पुराना कैमरा उन्होंने ज़्यादा नहीं चलाया हुआ और उसकी अभी भी डिमांड है, तो वहां से गाइज आप परचेज कर सकते हैं। बट मेरा कहने का मतलब यह है ऑन एन एवरेज बेस आपने तीन से चार साल पुराना कैमरा ही लेना है, इससे ज़्यादा पुराना कैमरा मैं आपको बिल्कुल रिकमेंड नहीं करूंगा कि आप लें, क्योंकि तीन साल के अंदर जो है रेट काफ़ी ज़्यादा डाउन हो जाते हैं। तो अगर आप मैक्सिमम से मैक्सिमम सस्ता कैमरा भी लेंगे तो भी जो है उसके अच्छे खासे रेट कम हो जाएंगे अगर वो तीन साल पुराना मॉडल है। इसलिए गाइज मैं आपको यही रिकमेंड कर रहा हूँ कि इससे पुराना कैमरा आप बिल्कुल ना लें, अनटिल और अनलेस आपके नॉन में किसी के पास बिल्कुल नया कैमरा ना पड़ा हो या फिर आपको पता हो कि उन्होंने वो कैमरा यूज नहीं किया, तो वो हम कैमरा परचेस कर सकते हैं। और सेकंड हैंड कैमरा में एक चीज सबसे इंपॉर्टेंट जरूर टेस्ट करना, और वो है जो अंदर का सेंसर, तो उस पर कोई स्क्रैचेस तो नहीं है, वो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है। बहुत सारे ऐसे केयरलेस फोटोग्राफर्स होते हैं जिनके कैमरास के सेंसर पर स्क्रैच होते हैं और वो उसे बेच देते हैं। तो गाइज आपने अंदर जरूर चेक करना है कि लेंस के अंदर और आपके कैमरा सेंसर के अंदर कोई भी जो स्क्रैच तो नहीं है, तो वो आप जरूर टेस्ट करें। तो I hope guys इस वीडियो से आपको काफी हेल्प हुई होगी सेकंड हैंड कैमरा लेने के बारे में। बाकी इनकेस अगर आपके माइंड में कोई भी सवाल हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Stay tuned until next video.